Hello everyone, welcome back to our channel. So आज हम सीखने वाले हैं कि अगर हमें English की grammar भी अच्छे से नहीं आती, हमें कहाँ नहीं पता कि कहाँ पे is not लगेगा, कहाँ पे are not लगेगा, कहाँ पे एम नॉट लगेगा, तो हम वहाँ पे क्या लगाएं। ये खासकर नेगेटिव वर्ड्स के लिए ही यूज़ होता है, पॉजिटिव के लिए तो हमें पता होना चाहिए। तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं एक जो टर्म होती है उसको बोलते हैं contraction. Contraction होता है कि जहाँ पे हम दो वर्ड्स को कॉन्ट्रैक्ट करके उसको एक बना देते हैं तो उसको बोलते हैं contraction. तो हम ये सीख लेते हैं कि अगर हमें एम नॉट, आर नॉट और इज़ नॉट के बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि क्या लगाएं, तो हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं एंट। एंट और इस spoken English के लिए ही है, आप ये मत सोचना कि इसको रिटर्न में भी कहीं पे लिख दोगे, फॉर्मल वे में ये में नहीं चलेगा, इनफॉर्मल वे में चल जाता है और स्पोकन में चल जाता है। फॉर्मल वे में कहीं पे ऑफिस में कहीं पे कुछ भी हो, जहाँ पे लिखना हो, कहीं पे लेटर लिखना हो, वहाँ पे ये नहीं चलेगा। जैसे it ain't my problem, it is not my problem को क्या लिखेंगे, it ain't my problem. You ain't my friend, you are not my friend, तुम मेरे फ्रेंड नहीं हो, क्या लिखेंगे, you ain't my friend. Am not की जगह लिखेंगे ain't, I ain't your servant, मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ। अब हम सीखते हैं कि हम अगर do not लिखना हो, do not को क्या लिखेंगे, don't. Don't. You do not understand my problem, you don't understand my problem. Do not को हम शॉर्ट फॉर्म में डोंट लिख देते हैं। I don't want to meet you, मैं तुम्हें नहीं मिलना चाहता। I don't want to meet you, सीधा डोंट लगा दीजिए। और अगर डज नॉट है तो वहाँ पे क्या लिखेंगे, डजेंट। डजेंट, इसको डजेंट बोलते हैं, इसकी pronunciation ध्यान रखिएगा। He doesn't know me well, वह मुझे अच्छी तरह से नहीं जानता। He doesn't know me well. Aman doesn't go to school daily, Aman daily school नहीं जाता। Aman doesn't go to daily school daily. अब हम देखते हैं कि did not को क्या लिखेंगे। Did not को हम लिख सकते हैं डिडंट। डिडंट शॉर्ट फॉर्म में। इससे अगर हमें ये डिडंट पता है तो हमारे English बोलने की स्पीड भी बढ़ जाएगी। Didn't, he didn't eat food, वह फूड नहीं खाता था। Riya didn't call me, Riya ने नहीं मुझे बुलाया था। तो क्या लिखेंगे, डिडंट, ये पास्ट के लिए है। और अगर हमें कहीं पे लिखना हो हैज़ नॉट, तो हैज़ नॉट की जगह पे हम लिखेंगे hasn't. Hasn't. He hasn't arrived yet, वह अभी तक नहीं पहुंचा है। He hasn't arrived yet. Ram hasn't completed his work, Ram ने अपना काम कंप्लीट नहीं किया है। Ram hasn't completed his work. यह है सिंगुलर के लिए हम हैज लगाते हैं तो हैजेंट लगाया। अगर हमें प्लूरल के लिए लिखना हो तो हम वहाँ पे क्या लगाते होते हैं, हैव नॉट। तो हम हैव नॉट को लिख सकते हैं haven't. Haven't. You haven't told me anything, तुमने मुझे कुछ भी नहीं बताया है। You haven't told me anything. We haven't done anything, हमने कुछ भी नहीं किया है। We haven't done anything.
सो आई होप कि आपको has not has not have not की जगह हैडंट हैवंट ये जो भी मैंने बताए हैं, ये सब कुछ आपको समझ में आ गए हैं। अगर आपको आज के लिए इतना ही, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then bye.